नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ एक महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। जी हाँ दोस्तों, जब हम अपने ग्रुप में खड़े होते हैं दोस्तों तो चाहते हैं कि हमारे चेहरे की रंगत, शाइनिंग सबसे बेहतर हो। जी हाँ दोस्तों, और ख़ास करके अगर हमारा चेहरा काला हो दोस्तों तो हम चाहते हैं कि गोरा हो जाए, या फिर चाहते हैं कि टैनिंग की समस्या से हम राहत पा जाएं दोस्तों और तुरंत दिखें, तो इसके लिए कुछ एक हम घरेलू औषधियाँ लेकर के आए हैं दोस्तों, जिनके सहयोग से आप बहुत जल्दी गोरा हो सकते हैं। संतरे के छिलके एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर होते हैं दोस्तों, तो त्वचा और बाल दोनों की अगर आपको रंगत निखारनी है और बेदाग चेहरा चाहिए अगर आपको, जी हाँ, अगर आपको स्किन पे कोई भी दाग नहीं चाहिए और ग्लो चाहिए तो संतरे के छिलके को आप सुखा दीजिए धूप में दोस्तों, फिर उसे बुरादा बना करके रख लीजिए। अब उसका पेस्ट बना करके पानी के साथ घोल के और फेस पे लगाया कीजिए। इससे क्या होगा दोस्तों कि आपके चेहरे की रंगत निखर जाएगी, आपकी खूबसूरती बढ़ जाएगी और आप बेहद ग्लोइंग स्किन वाले हो जाएंगे। साथ ही साथ अगर ब्लैक हेड्स हैं तो वो भी छूमंतर हो जाएंगे दोस्तों। शहद के साथ इसे मिक्स करके फेस पे लगाते हैं तो टैनिंग ख़त्म हो जाएगी दोस्तों। जी हाँ, हम सनबर्न हमारे फेस पे हो जाता है दोस्तों जब हम बाहर निकलते हैं धूप में, खास करके अब गर्मियाँ आ रही हैं तो हमारे चेहरे का काला होना स्वाभाविक है। चूँकि धूप में हम जाते हैं तो चेहरा मिक्स करते हैं संतरे का छिलका, तो आप गोरे हो जाएंगे दोस्तों। क्या होता है जब आप चेहरे पर लगाते हैं दही में मिक्स करके संतरे के छिलके, तो जो भी सूक्ष्म रंध्र होते हैं दोस्तों वो खुल जाते हैं और ब्लैक हेड्स। आप संतरे के छिलकों को गुलाब जल के साथ मिक्स करके लगाते हैं तो मुहासों की समस्या ख़त्म हो जाती है दोस्तों, और बालों को झड़ने से रोकता है, रू बालों में लगाते हैं अब तो। तो देखा दोस्तों आप सभी ने कि अगर हमें अपने बालों को खूबसूरत बनाना है या फिर अपने चेहरे के रंगत निखारनी है तो इन सभी का एकमात्र इलाज और सबसे बेस्ट, सस्ता, घरेलू, हर जगह मिल जाने वाला इलाज है दोस्तों संतरे का छिलका। यूँ तो हम समझते हैं कि संतरे का छिलका जो है वो कूड़ेदान के काबिल है, हम कूड़ेदान में यानी कि डस्टबिन में थ्रो कर देते हैं, लेकिन अगर इसका हम सही इस्तेमाल करते हैं, सदुपयोग करते हैं दोस्तों, तो हमारे लिए, हमारी खूबसूरती के लिए, खूबसूरती में चार चांद लगाने के लिए सबसे उपयोगी औषधियों में से एक होता है संतरे का छिलका दोस्तों। तो देखा दोस्तों आप सभी ने, हम आज आप सभी के लिए, आप सभी को गोरा करने की, यानी कि इंक्लूडेड मी, सभी को गोरा करने की औषधि लेकर के आए थे दोस्तों। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।